Hi, I am Sushmita Banerjee. आज हम competitive exam के ऊपर बात करेंगे। क्या आप UPSC, CAT, JEE, NEET, SSC, CA qualify करना चाहते हो? क्या आप बस एग्ज़ाम दिए जा रहे हो लेकिन उसे क्रैक नहीं कर पा रहे हो? तो इस video को पूरा देखना, क्योंकि आज मैं आपको पांच सीक्रेट्स बताऊंगी जो याद रखने से और फॉलो करने से आप कोई भी competitive exam क्रैक कर लोगे। पिछली बार मैंने video बनाई थी कि कैसे आप कोई भी स्किल जल्दी सीख सकते हो। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी तो आप जाके चेक कर सकते हो। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। Number one, think about your future. दोस्तों, आप ये सोचो कि अगर आपके पास job हो तो आप क्या क्या कर सकते हो। आपके पास एक बड़ा सा घर होगा, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ होंगी, तीन चार नौकर होंगे, आप जहाँ चाहे घूम सकते हो, जो चाहे खरीद सकते हो, आपके पास बस पैसा ही पैसा है। अब आप ये सोचो कि अगर आपके पास job ना हो तो आपकी लाइफ कैसी होगी। आप पापा के होटल में खाते हो, आपको कुछ भी चाहिए हो तो दूसरों से पैसे मांगना पड़ता है, अब सबके ऊपर एक बोझ हो और बहुत उम्र होते ही आपके पेरेंट्स हॉस्पिटल में होंगे और आप जूझ रहे होंगे डॉक्टर का खर्चा उठाने के लिए। आप खुद ही सोचो, आपको इनमें से कौन सा वाला लाइफ चाहिए। जब भी आपको हार्ड वर्क करने का मन ना हो ना, तो ये पॉइंट याद कर लेना। Number two, coaching. कोचिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है competitive exam क्रैक करने के लिए, लेकिन बहुत लोगों के पास उतना पैसा नहीं होता, तो वो सोचते हैं कि पैसा नहीं तो कोचिंग नहीं तो job भी नहीं। तो भाई ये सोच गलत है। बहुत लोगों ने बिना कोचिंग के ही खुद पढ़ के competitive exam में टॉप किया है, तो आप भी कर सकते हो। और अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में प्रॉब्लम है तो ऑनलाइन से कोचिंग ले लो, वो भी बिल्कुल free. So money doesn't matter, your will power matters. Number three, books. अब competitive exam क्रैक करने के लिए ऑब्वियसली बुक तो चाहिए ही, और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि बस बुक खरीदते ही रहते हैं, कभी ये बुक तो कभी वो बुक, और फिर एक साथ सब भूल जाते हैं, क्योंकि ये सही तरीका नहीं है competitive exam के लिए। आपको पांच बुक्स एक बार पढ़ने से ज़्यादा फ़ायदा होगा कि आप एक बुक पांच बार पढ़ो। यकीन नहीं होता? अब खुद ही ट्राई करके देखो, फ़र्क अब खुद ही समझ जाओगे।
Number four, time. अगर आप 24 घंटा पढ़ो तो आप एग्ज़ाम क्रैक कर लोगे, ऐसा नहीं होता। तो अभी आप सोच रहे होंगे कि तो फिर कितना पढ़ूँ, 10 घंटा पढ़ूँ, 16 घंटे या फिर 20? तो अभी मैं आपको बता दूं कि ज़्यादा पढ़ने से आप एग्ज़ाम क्रैक कर लोगे, ये सोच गलत है। कम पढ़ो लेकिन इफ़ेक्टिव पढ़ो। अगर आपने ठीक किया कि आज आप 7 घंटा पढ़ोगे तो 7 घंटा ही पढ़ो। अगर आपने ठीक किया कि आज आप 4 घंटे पढ़ोगे तो 4 घंटे ही पढ़ो, लेकिन be focused. Number 5, never give up. अगर आप बार-बार एग्ज़ाम दे रहे हो लेकिन क्वालिफाई नहीं कर पा रहे तो क्या आप हार मान जाओगे? बार-बार गिरने के बाद अगर उठने से डरोगे तो आप तो नीचे ही गिरे पड़े रहोगे। चाहे आपने एग्ज़ाम एक बार दिया हो, 5 बार दिया या फिर 10 बार, हर बार खुद से ये कहो कि ज़रूर मेरे मेहनत में कोई कमी रह गई होगी, इस बार मैं और मेहनत करूँगा और अगली बार ज़रूर एग्ज़ाम क्रैक कर लूँगा। So never give up, just wake up, do hard work and fly. तो दोस्तों ये थी मेरी 5 पॉइंट जिसे याद रखने से और फॉलो करने से आप ज़रूर कोई भी competitive exam क्रैक कर लोगे। अभी आपके आसपास बहुत लोग होंगे, लेकिन अगर आप कुछ बन नहीं पाओगे ना तो सभी आपको छोड़ के चले जाएंगे। इसलिए अपने आप को इतना काबिल बनाओ कि आप लोगों के पीछे नहीं, लोग आपके पीछे भागे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में ज़रूर बताना आपको कौन सी पॉइंट ज़्यादा अच्छी लगी। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday को। Good bye and keep doing your hard work.